Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ Intraday टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह दो बेहतरीन स्टॉक आप लोगों के लिए लाता हूं। आज भी लेके आया हूं जो आप लोगों को कल की डेट में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। देखिए प्रॉपर टेक्निकल गाइड के साथ हम लोग आप लोगों को अपडेट करते हैं, तो यहाँ पर वो जो टेक्निकल गाइड आपको बताते हैं वहाँ पर कुछ चीज़ें आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से सीखने को मिल सकती है। मतलब ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए एक एजुकेशन पर्पज़ से और एक नॉलेज लेवल पर्पज से, ठीक है। तो उसको उसी लेवल से देखिएगा जो टेक्निकल चीज़ें हम आपको बताते हैं उस लेवल से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit guru चैनल पर अगर आप नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों UPSTOX, ANGEL BROKING और ALICE BLUE का डीमेट अकाउंट का लिंक दिया है, वहां पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty Banknifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को मार्केट अपडेट दे देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आज भी मार्केट में दोस्तों काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिली, मतलब आधे परसेंट की तेजी, लेकिन ऑलमोस्ट 100 पॉइंट की मार्केट पंद्रह हज़ार तीन सौ रुपये के प्राइस के ऊपर क्लोज हुआ। तो बहुत ही हमारे यहाँ पर क्या अच्छा लगा। अब मार्केट का जो एक इम्पोर्टेंट लेवल बोल सकते हैं दोस्तों, ठीक है, वो हो सकता है दोस्तों पंद्रह हज़ार चार सौ पचास का। ये अगर ब्रेक हो गया तो डेफिनेटली दोस्तों मार्केट में एक अच्छी खासी रैली हमें देखने को मिलेगी। तो हमारे को तो बस अब यही प्रार्थना करना चाहिए कि काफ़ी जल्दी मार्केट अच्छा मूव करे। आज देखेंगे तो इकतीस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे, अठारह स्टॉक नेगेटिव और एक स्टॉक में कुछ भी मूवमेंट नहीं हुआ। टॉप गेनर की लिस्ट यहाँ पर चेक कर सकते हो और टॉप लूजर की लिस्ट भी आप यहाँ पर देख के चल सकते हो, ठीक है। तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है, प्रॉपर टारगेट और प्रॉपर स्टॉप लॉस आपको गाइड करके हम बताएंगे, ठीक है। आप लोगों को हमारा टारगेट या स्टॉप लॉस नहीं भी समझ में आता है तो फिर आप लोग आपके हिसाब से भी मेंटेन करके चल सकते हो या आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर है उनसे भी हेल्प ले सकते हो। तो चलिए जो फर्स्ट स्टॉक है उस पर चलते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो आप लोगों के लिए फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है Reliance industry limited. Reliance industry की अगर मैं बात करता हूँ, तेजी तो उतनी कुछ खास नहीं देखने को मिली, लेकिन कुछ अलग ही सेंटीमेंट इसमें देखने को मिला। अगर आप देखेंगे नौ सौ सड़सठ रुपये के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज नौ सौ तिरसठ रुपये पंद्रह पैसे का था। गैप अप ओपनिंग ये काफ़ी अच्छा लगा, नौ सौ पिचहत्तर रुपये पे ओपन हुआ। हाई लगाया नौ सौ उन्यासी रुपये पचास पैसे और लो लगाया नौ सौ पैंसठ रुपये तीस पैसे। देखा जाए तो दस से पंद्रह पॉइंट का ही मूवमेंट हमें स्टॉक में देखने को मिला है। वॉल्यूम बहुत कम कंडीशन देखने को मिल रही है अब वॉल्यूम की, मात्र चौंतीस लाख बावन हज़ार क्वांटिटी, बावन बिक का हाई बावन बिक का लो आप देख सकते हो। Then उसी के साथ साथ आपको देखने को मिलेगा दोस्तों कि स्टॉक में आज का डिलीवरी पैटर्न लगभग बयालीस परसेंट का, क्वांटिटी देखेंगे दोस्तों तो करीबन चौदह लाख बावन हज़ार तीन सौ निन्यानवे क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मतलब दोस्तों अभी भी काफ़ी ट्रेडर्स इन्वेस्टर इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं डिलीवरी लेने में, और क्यों ना दिखाए दोस्तों, स्टॉक मार्केट की दिग्गज देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री कहलाती है। अब चलते हैं इसके टेक्निकल व्यू पे, कल के लिए क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो रिलायंस का चार्ट पैटर्न हमने आप लोगों के सामने ओपन किया। 21 तारीख की अगर मैं बात करूंगा, मतलब यहाँ पर लास्ट फ्राइडे की, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जिस प्रकार से ये लोअर पॉइंट से स्टॉक में थोड़ी सी तेज़ी आई थी, ठीक है, गैप अप ओपनिंग भी अच्छा लिया था, लेकिन यहाँ पर जब ओपन होने के बाद हाई लगाया जो लगभग दो हज़ार रुपये के लेवल के आसपास था, और ये जो लेवल था ये लगभग उन्नीस सौ अस्सी के, मतलब बीस पॉइंट में प्रॉफिट बुक भी आ जाता है। मतलब ट्रेडर्स यहाँ पर ट्रेडिंग करने में क्या डर रहे हैं इसमें। फिर भी देखें तो फिर उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग के बाद बाइंग होती है, वो बाइंग दोस्तों स्टॉक को कहाँ ले जाती है, दो सौ दस रुपये के लेवल के पास। मतलब दोस्तों जो इसका इंपॉर्टेंट लेवल था वो था उन्नीस सौ अस्सी रुपये का, ये वाला, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे ये सपोर्ट था, देन उसको यहाँ पर टेस्ट किया था लेकिन उसको वो पूरा नहीं कर पाया, फिर भी स्टॉक में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली इक्कीस तारीख को। देन आप अगर देखेंगे कि स्टॉक में जिस प्रकार से प्रॉफिट बुकिंग हुई वो प्रॉफिट बुकिंग सही नहीं दिख रही थी हमें। मतलब दोस्तों मैंने बोला ना कुछ अलग ही सेंटीमेंट देखने को आप लोगों को इस स्टॉक में मिलेगा। ये बाइंग हुई लेकिन ये जो प्रॉफिट बुकिंग है ये इतनी इंटरेस्टिंग तरीके से नहीं आई कि पूरा स्टॉक को झंझोड़ सके, मतलब नीचे ला सके, ठीक है। फिर भी स्टॉक में आप देखिए हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग के बाद स्टॉक में फिर से तेजी आती है और स्टॉक कहाँ जाके खड़ा हो जाता है, ये देखिए नौ सौ दस, नौ सौ ग्यारह रुपये के लेवल पे। यहाँ तक तो कुछ मूवमेंट नहीं होता, तो चार पाँच पॉइंट का मूवमेंट होता है, ठीक है। ये मूवमेंट होता है ओरिजिनल चौबीस तारीख को। अब देखिए ये सही ढंग से गिरावट आती है, ये गिरावट की मैं बात कर रहा था, वो गिरावट वहां पर आनी थी लेकिन वो दूसरे दिन आ रही है, कब, चौबीस तारीख को मंडे के दिन। अब वो गिरावट कहां तक आ जाती है दोस्तों, ऑब्वियसली बात है वो गिरावट तो आप लोगों को ये लेवल तक देखने को मिलेगी जो उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नब्बे रुपये के वहाँ तक है। देन उसके बाद फिर रिकवरी लेता है, रिकवरी कहाँ तक लेता है, लगभग दो हज़ार के लेवल तक, मतलब दस से बीस पॉइंट की यहाँ पर रिकवरी देखने को मिलती है। लेकिन फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे फिर कंटिन्यूसली यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। आप देखेंगे ये लेवल से ये लेवल तक प्रॉफिट बुकिंग जो लगभग नौ सौ चौहत्तर, नौ सौ पचहत्तर रुपये के लेवल पे आ जाता है। मतलब एक रेंज में ही स्टॉक ट्रेड कर रहा है, दो सौ दस रुपये से लेके नौ सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर रुपये के बीच में, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ दो हज़ार दस का जो लेवल है स्टॉक का, ठीक है, वहाँ से लेके स्टॉक में जब उन्नीस सौ सत्तर रुपये के लेवल तक ही प्रॉफिट बुकिंग आती है, देखिए यहाँ पर फिर गिरावट, फिर प्रॉफिट बुकिंग। फिर अगर आपको मैं बात करता हूँ कि देखिए एकदम लोअर पॉइंट स्टॉक में profit booking, profit booking, profit booking, ठीक है, वो प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक आती है, नौ सौ सत्तावन, मतलब यहाँ पर लेवल ब्रेक हुआ। लेकिन लेवल ब्रेक होने के बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे ना तो एक इंटरेस्टिंग बाइंग आई थी, ठीक है। ये इंटरेस्टिंग बाइंग है ना बहुत कॉन्फिडेंस देती है दोस्तों, बहुत सारा कॉन्फिडेंस देती है, क्योंकि दूसरे दिन मतलब कल की डेट में भी तेज़ी और आज की डेट में भी तेज़ी। ये तेज़ी अगर देखें तो ये तेज़ी में फिर से ऐसा प्रॉफिट बुकिंग हमें नहीं देखने को मिल रहा जो ये तेज़ी में देखने को मिलना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो बाइंग हुआ फिर ये सेलिंग आया, ये सेलिंग हमें कुछ काम का नहीं देखने को मिल रहा जिस प्रकार से मैं बात करूँ, क्योंकि जो बोलते हैं ना कि फेक सेलिंग आई है, हल्की सी सेलिंग आई जो देन उसको ट्रेडर्स आता है, देखता है सेलिंग आ गई, इग्नोर करके चले जाता है। तो ये फेक सेलिंग रहती है, ठीक है। ये थोड़ा सा अट्रैक्शन हटाने के लिए रहता है कि स्टॉक पे अट्रैक्शन अगर बन रहा हो ना तो यहाँ पर हटा सके, ठीक है। तो हम तो स्टॉक को कल की डेट में बाय करके चलेंगे। क्यों चलेंगे? क्योंकि मैंने पूरी तरीके से आप लोगों को अपडेट कर दिया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को रिलायंस का जो चार्ट दिखाया उस पर कुछ चीज़ें बताई तो वो आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी होगी, ठीक है। तो आप उस चीज़ को काफ़ी अपने स्टॉक के ऊपर भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और उससे काफ़ी अच्छी रिसर्च भी कर सकते हो। तो चलिए कल की डेट में जब हम स्टॉक को बाय करेंगे तो आराम से कल की डेट में हम स्टॉक को बाय करने वाले हैं करीबन उन्नीस सौ अठहत्तर रुपये के लेवल से, ठीक है। इस लेवल से हम स्टॉक को बाय करके चलेंगे। देन उसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ तो स्टॉक का जो आराम से मोमेंटम जनरेट करने वाला टारगेट रहने वाला है वो लगभग उन्नीस सौ अट्ठासी रुपये का रहने वाला है, ठीक है। इस लेवल के साथ मैं आप लोगों को क्या स्टॉप लॉस भी बताता हूँ। उससे पहले मैं बोलूँगा अगर आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ दोस्तों, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में ही UPSTOX, ANGEL BROKING और ALICE BLUE का डीमेट अकाउंट का लिंक दिया, तीनों में जाके आप फ्री में किसी में भी डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो और हमारे साथ प्रीमियम टेलीग्राम में ऐड होकर भरपूर ट्रेडिंग कर सकते हो। और मैं आप लोगों को बता देता हूँ एस एल, इसका एस एल की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है। मतलब आप लोग छः पॉइंट का एस एल लेके चलिए और दस पॉइंट का टारगेट लेके चलिए। रिलायंस को कल की डेट में बाय करके चलिएगा। अब अपन चलते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों सेकंड स्टॉक है एक दिग्गज ऑटो कंपनी जिसका नाम है Mahindra and Mahindra limited. Mahindra and Mahindra की अगर मैं बात करता हूं तो आज स्टॉक में लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली। आठ सौ तेईस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है। आठ सौ ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे का प्रीवियस क्लोज, आठ सौ सोलह रुपये का गैप अप ओपनिंग अच्छा खासा, आठ सौ छब्बीस रुपये का हाई और आठ सौ तेरह रुपये का लो। मतलब देखा जाए ना तो तेरह के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर स्टॉक में मूवमेंट चला, तेरह तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है, और तेईस पे क्लोज भी हुआ, काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। उसी के साथ साथ वॉल्यूम की अगर मैं बात करता हूं तो मात्र तीस लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ अट्ठावन क्वांटिटी, बावन वीक का हाई, बावन वीक का लो आप देख सकते हो। वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा क्रेडिट इसमें हमें देखने को मिला था। देन अगर मैं बात करता हूं कि दोस्तों स्टॉक का जो मोमेंटम है अगर आपको देखने को मिल रहा है लगभग डिलीवरी पैटर्न पचास परसेंट से ज़्यादा की क्वांटिटी अगर आप देखेंगे दोस्तों तो करीबन पंद्रह लाख बासठ हज़ार देखने को मिल रही है। देन उसी के साथ साथ अब इसके टेक्निकल व्यू पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलेगा, क्या सीखने को मिलेगा, ये देख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो महिंद्रा एंड महिंद्रा के चार्ट पैटर्न पे हमने आप लोगों को लाए हैं। ये 24 तारीख का चार्ट पैटर्न मैं आप लोगों को अपडेट कर रहा हूँ। वो चार्ट पैटर्न रहेगा दोस्तों करीबन, अगर मैं लेवल की मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो ये जो लेवल आप लोगों के सामने है ये लगभग दोस्तों आठ सौ तेईस रुपये का ही लेवल देखने को मिल रहा है। उसी लेवल से क्या हुआ था, स्टॉक में गिरावट देखने को मिली थी और वो गिरावट कहां तक आती है 24 तारीख को लगभग सात सौ छियासी रुपये के लेवल के आसपास, मतलब बहुत बड़ी गिरावट आ जाती है दोस्तों इतने से पेन कैंडल में। देन उसी के साथ साथ अगर देखते हैं स्टॉक में रिकवरी आती है, ठीक है, मतलब यहाँ से इस प्रकार का पैटर्न बना, मतलब दोस्तों एक आधे यू का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। देन वो हाई कहाँ तक लगता है, आठ सौ पंद्रह रुपये का, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। फिर हल्की सी गिरावट आती है, ये गिरावट आती है आठ सौ रुपये के लेवल तक, फिर हाई लगता है। मतलब दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये जो लेवल है ये इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुका है। अगर मैं इस लेवल के साथ साथ अगर मैं मार्केट की बात करता हूँ तो देखिए मार्केट में एक ही जगह, ये देखिए यहाँ पर बहुत बार दोस्तों एक ही लेवल पे स्टॉक क्या हो रहा है दोस्तों, ट्रेड कर रहा है, मतलब आठ सौ पंद्रह रुपये के लेवल पे। देन उसके बाद अगर देखिए तो स्टॉक में एक बड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आती है, वो बड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग फिर करीबन आठ सौ अट्ठासी रुपये के लेवल के साथ। लेकिन आज स्टॉक अच्छा गैप अप ओपनिंग लेता है, मतलब कल की डेट में, ठीक है, कल की डेट में जब वो गैप अप ओपनिंग लेता है तो ऊपरी लेवल से, मतलब जो आठ सौ सैंतीस रुपये आठ सौ चालीस रुपये का लेवल रहता है, वहीं से बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिलती है। और वो गिरावट एक बार फिर से आठ सौ पचासी रुपये के लेवल से, मतलब देख लिया आप लोगों ने कि जिस प्रकार से स्टॉक चढ़ नहीं रहा है उससे दो गुना स्टॉक में क्या गिरावट आ रही है। मतलब यहाँ पर जो बाइंग करता है वो तो सेलिंग करता ही है, लेकिन उसके साथ यहाँ पर दूसरा सेलिंग करने उसके ऊपर आ जाता है। तो यहाँ पर कंटिन्यूसली क्या प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। एक जो लेवल है ना वो शार्पली दिखता है कि हाँ गिरावट आ गई तो अब गिरावट कंटिन्यूसली रहेगी। अब देखिए आज के दिन गैप अप ओपनिंग लिया, छब्बीस तारीख हाई लगाया, फिर वही आठ सौ तेईस रुपये के लेवल से ऑब्वियसली बात है स्टॉक को वहाँ से थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आना ही था, डेफिनेटली आया कहाँ पर आठ सौ बारह रुपये का। Intraday में करीबन पाँच से सात पॉइंट ही बहुत होते हैं, तो ईजिली तरीके से प्रॉफिट बुक करके निकल गए। देन यहीं पर सपोर्ट लेवल लेके बैठ गया। अगर आप देखेंगे सपोर्ट लेवल लेके यहाँ पर मार्केट में ये स्टॉक बैठ गया, ठीक है। ये सपोर्ट लेवल लेके बैठने मतलब आठ सौ तेरह रुपये पे पहले वहाँ पर आप लोगों ने देखा आठ सौ पंद्रह, आठ सौ रुपये, पंद्रह रुपये के साथ साथ बहुत बार रजिस्टेंस लेके बैठ गया, ठीक है। अब उसी लेवल को क्या सपोर्ट लेवल बना के बैठ गया, वहीं से क्या हुआ, तेजी आई, वहीं से स्टॉक में तेजी हमें देखने को मिलती है। अब देखिए ये तेजी, ठीक है, ये तेजी के साथ साथ अगर मैं लेवल बताता हूँ तो देखिए एक बार फिर से वही लेवल पे देखिए ये यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है आठ सौ पंद्रह रुपये का लेवल। देन उसके बाद स्टॉक में एक अच्छी खासी रिकवरी आती है, तो ये जो रिकवरी आई दोस्तों ये स्टॉक में एक अच्छी मोमेंटम दिला जाती है। बाकी स्टॉक ने यहाँ तक अच्छा खासा आठ सौ बयालीस रुपये तक का हाई लगाया था। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना तो मोमेंटम काफ़ी बेहतरीन है। इसी वॉल्यूम के साथ हम स्टॉक को बाय करेंगे, क्योंकि जिस प्रकार से आठ सौ पंद्रह रुपये के ऊपर ये स्टॉक क्लोज हुआ है ना, तो अब इसमें एक तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि जो आठ सौ पंद्रह रुपये का लेवल था वो पहले रजिस्ट्रेशन का, वो सॉरी रजिस्टेंस का काम किया, देन उसके बाद फिर ये सपोर्ट का काम करने लगा। तो अब इसके ऊपर ये स्टॉक क्लोज हुआ है तो मतलब थोड़ी सी तेज़ी हमें और ज़्यादा देखने को मिलेगी इस स्टॉक में। तो चलिए target and stop loss update कर देता हूँ।
तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से target and stop loss note down करेगा महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड का, ठीक है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कल की डेट में जब हम इस स्टॉक को बाय करेंगे तो आठ सौ छब्बीस रुपये के लेवल से बाय करने वाले हैं। टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो आठ सौ बत्तीस, मतलब आराम से आप इस स्टॉक में छः पॉइंट का टारगेट लेके जाइएगा। बाकी नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है दोस्तों Telegram app stock angel broking का, सबको यूज़ करिए दोस्तों और हमारे साथ भरपूर ट्रेडिंग करिएगा, ठीक है। और एस की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों आप इसमें एस एल लेके चलिएगा करीबन आठ सौ इक्कीस रुपये का, मतलब आप इजीली तरीके से इसमें पाँच पॉइंट का एसएल लेके चलेगा। थोड़ा बड़ा एसएल हमने इसलिए दिया दोस्तों क्योंकि स्टॉक थोड़ा सा रिवर्सल भी ज़्यादा तेज़ी से देता है, ठीक है। तो थोड़ा दूर का हम एसएल रखेंगे, टारगेट आप लोगों के लिए छः पॉइंट का। महिंद्रा एंड महिंद्रा और रिलायंस को दोनों को कल की डेट में बाय करके चलना है। तो ये दो बेहतरीन टिप्स है दोस्तों आप लोगों के लिए जो कल की डेट में आप लोगों को अच्छा परफॉर्मेंस करके देने वाली है। तो चलिए अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पर हम Intraday की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you Dosto.